दोस्तों, CSC पोर्टल के थ्रू LIC premium जमा करने के लिए आपको सबसे पहले CSC पोर्टल को यानी कि डिजिटल सेवा पोर्टल को लॉगिन कर लेना है। इस प्रकार से लॉगिन हो जाएगा और ऊपर ही आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा इंश्योरेंस का, इस पे आपको क्लिक कर देना है। ये जो है इधर से उधर होते रहता है, तो आपको इस इस प्रकार से देख लेना है कि किधर है। तो आपको इंश्योरेंस पे क्लिक करना है। तो इसके बाद जो है यहाँ आपको एक ऑप्शन मिलता है लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम, इस पे आपको क्लिक करना है। तो इसके बाद जो है आपके सामने यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे और यहाँ पे जितने भी कंपनी इंश्योरेंस देता है उन सभी का जो लिस्ट आ जाएगा, बहुत सारा है। तो इसमें से जो है आपको अगर कस्टमर ने इन सब में से किसी कंपनी का इंश्योरेंस लिया हुआ है तो आपको सेलेक्ट करना है जो भी कंपनी का है, Bajaj Allianz, Bandhan life insurance, यानी कि जितना भी है। फिलहाल अभी हम लोग LIC India का प्रीमियम जमा करेंगे। आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। तो जैसे आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा life insurance corporation micro insurance renewal LIC। आपको इस पर क्लिक नहीं करना है, आपको फिर नीचे आना है। यहाँ पे जो आपको एक ऑप्शन मिलता है ये वाला life insurance corporation renewal premium, इसी को पे आपको जो है क्लिक करना है। आपको इसमें ध्यान से देख लेना है कि किस पे हम किस पे हम क्लिक कर रहे हैं। नीचे देख लेना है कि मतलब रेनुअल प्रीमियम होना चाहिए, life insurance corporation renewal premium, तो इसी पे आपको क्लिक करना है। यहाँ आपको पॉलिसी नंबर टाइप करना है और यहाँ पे कैंडिडेट का मोबाइल नंबर, और उसके बाद आपको फेच बिल पे क्लिक करना है। और पॉलिसी नंबर जो है आपको पुराने रिसिप्ट में मिल जाएगा, या आपके पास इंश्योरेंस का कोई भी कॉपी है तो उस पर आपको पॉलिसी नंबर मिल जाएगा। तो हम पहले पॉलिसी नंबर डाल लेते हैं और फेच बिल पे क्लिक करना है। तो कस्टमर नेम यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है और उसके बाद इधर आप आज का डेट, उसके बाद यहाँ पे ड्यू डेट और यहाँ पे आपने जो मोबाइल नंबर डाला है वो मोबाइल नंबर और नीचे आपका प्रीमियम दिख जाता है। और यहाँ पे आपको CSC वैलेट का जो पिन है 6 अंक का वो टाइप करना है और आपको पे पर क्लिक करना है। दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हो कि हमारा जो है पेमेंट सक्सेसफुली हो गया है, रिसिप्ट जनरेट हो गया है। तो यहाँ हम प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो इस रिसिप्ट को हम डायरेक्टली प्रिंट भी कर सकते हैं और प्रिंट करके हम कस्टमर को दे देंगे, या आप सेव करके अपने पास रख सकते हैं। तो दोस्तों, आप लोगों को पता चल गया होगा कि LIC का प्रीमियम आप किस प्रकार से CSC के माध्यम से जमा कर सकते हैं और इसका रिसिप्ट कैसे डाउनलोड किया जाता है। अब आप लोगों को ये बता देते हैं कि CSC के थ्रू इंश्योरेंस प्रीमियम जमा करने के बाद आपको कितना रुपए का कमीशन मिलता है। तो हम चलते हैं ऑर्डर पे और ऑर्डर हिस्ट्री पे क्लिक करते हैं। तो अभी जो हमने पेमेंट किया था नौ सौ बावन रुपये का। इसके बाद हम इस डिटेल पे क्लिक करेंगे तो हमें जो कमीशन मिला है वो चार रुपये अस्सी पैसा। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आज के वीडियो आपको पसंद आया होगा और यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।